नमस्कार, मैं Raghunath Prasad. दिनांक आठ हज़ार चौबीस को TELANGANA में एक चुनावी सभा में जो ही माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा कि अब Congress पार्टी की ओर से ADANI और AMBANI के नाम नहीं लिए जा रहे हैं, उसके पीछे कारण ये है कि उनके यहाँ जो रुपए हैं, यद्यपि कालाधन भी शायद शब्द यूज हुआ, कि वे टेम्पो में भर भर कर Congress पार्टी को पहुंच रहे हैं। निश्चित तौर पर यह बहुत गंभीर आरोप है दोनों पर। एक तो उद्योगपतियों पर, दोनों जो प्रसिद्ध उद्योगपति हैं इस देश के, और Congress पार्टी पर। अब जो ही माननीय प्रधानमंत्री जी ने ये बातें कही, पूरे देश में हलचल मच गई और सारे चैनलों पर ये चर्चा का विषय हो गया। तुरंत श्री राजीव गांधी ने पलटवार किया और उन्होंने उस पलटवार में कहा कि पहले तो कमरे के अंदर बोलते थे, अब पब्लिक मीटिंग में प्रधानमंत्री जी ने उन दोनों का नाम लिया। और Congress पार्टी की ओर से जो मीडिया सेल है उससे ये बतलाया गया कि जब से चुनाव की घोषणा हुई है 103 बार ADANI का नाम लिया गया है, जबकि 30 बार AMBANI का नाम श्री राहुल गांधी जी के द्वारा। अभी हाल के दिनों में इस मई में भी जहां-जहां श्री राहुल गांधी जी गए चुनाव प्रचार में, वहां उन्होंने नाम लिया है दोनों उद्योगपतियों का। अब यह बात समझ में नहीं आती है कि जब ADANI के नाम पर लोकसभा में बहस चल रही थी और श्री राहुल गांधी जी ने एक कागज दिखलाकर कहा कि ये रिश्ता क्या कहलाता है, उसके अगले ही दिन पूरे देश ने देखा कि एक मानहानि मुकदमे में गुजरात के एक कोर्ट ने 2 वर्ष की सजा सुना दी राहुल गांधी जी को और उनकी सदस्यता समाप्त हो गई। अब यह देश की जनता सोचने को बाध्य है कि ऐसा कैसे हो सकता है कि जिस राहुल गांधी की सदस्यता समाप्त हुई ADANI के नाम पर, ADANI का नाम लेने के कारण उनसे रुपए लिए जा रहे हों, तब तो का जब माननीय प्रधानमंत्री जी के मुंह से ये बात आई है तो निश्चित तौर पर इसकी तहकीकात होनी चाहिए। पूरा देश इस बात को भी जानता है, सारी जनता इस बात को भी जानती है कि उद्योगपतियों का देश के विकास में महत्वपूर्ण योगदान होता है और वो जो विभिन्न तरह के काम करते हैं, फैक्ट्रियाँ खोलते हैं, उसमें लोगों को रोज़गार मिलता है। और जो सत्ता में होता है तो ज़्यादातर जो पूंजीपति हैं, उनके साथ ज़्यादा सहयोग करते रहे। तो अब इतना तो आ ही गया कि राहुल गांधी जी ने जो लगातार अटैक किया अदानी और AMBANI पर, अब माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी इसे स्वीकार कर लिया है। और मैं समझता हूं कि अब जैसे जैसे चुनाव करीब आएगा और भी बहुत तरह की बातें माननीय प्रधानमंत्री जी और भारतीय जनता पार्टी के बड़े बड़े नेता लाएंगे सामने और वो अटैक करने का प्रयास करेंगे। और इस बार मीडिया सेल Congress पार्टी का भी बेजोर काम कर रहा है कि जो भी बात खासकर माननीय प्रधानमंत्री जी के मुंह से निकलती है, उनका तुरंत उत्तर Congress का मीडिया सेल दे रहा है। हम लोग सिर्फ यह चाहते हैं कि जो आरोप आए हैं देश की जनता के सामने में, यह सिद्ध भी किया जाना चाहिए ताकि देश की जनता जाने। लेकिन हम लोग यह चाहेंगे कि जो ये चुनाव चल रहा है 2024 का लोकसभा चुनाव, जिसका परिणाम 4 जून को आएगा, देश में स्वस्थ परंपरा के साथ चुनाव हो, ये हम सभी लोगों को देखना चाहिए और इससे हमारी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी मजबूत होगी। और ADANI और AMBANI का नाम अब चुनाव में आ जाना यह सिद्ध करता है कि हमारा लोकतंत्र कितना मजबूत है। और अब यह बात सही साबित हो गई राहुल गांधी की, जो बार बार यह आरोप लगा रहे थे ADANI और AMBANI पर, अब ये बात माननीय प्रधानमंत्री जी भी मान गए कि जनता के बीच में ये बात गई है, इसीलिए उन्होंने इसे पुरजोर ढंग से स्वयं उठाया। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं, धन्यवाद, जय।